न्यूज़क्लिक पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Covid-19 के हालात दुनिया में क्या है और हमारे मुल्क में भी क्या है। तो पहले चलिए आते हैं दुनिया की क्या हालत है इसको देखने के लिए। इस वक्त तो आप जानते ही होंगे कि 93 लाख से ज़्यादा लोग Covid-19 के शिकार है। उसमें सबसे ज़्यादा नंबर है अमेरिका में, वो भी आप जानते होंगे, करीब 2.5 मिलियन के लगभग पहुंचने वाली है। ब्राज़ील 11.5 लाख के लगभग पहुंच चुके हैं, more than a million. Russia which is about 600,000, 6 lakh, और हम चौथे स्थान में है 4.5 lakh, that means 456,000 people. Total cases अगर देखें तो ये चार मुल्क है जो सबसे ज़्यादा टोटल केसेस ला रहे हैं, पर वो उतना अहमियत नहीं रखता जितना ये रखता है कि नए केसेस पिछले 24 घंटे में कितने केसेस आए हैं। तो उसमें 40,000 करीब ब्राज़ील में है, 36,000 करीब अमेरिका में है, तीसरे स्थान पे हम हैं, मतलब 15,500 के लगभग नए इन्फेक्शंस हमारे मुल्क में, हमारे देश में देखने को मिला है। इसका मतलब हम अभी जिस तरह से बढ़ रहे हैं, ये बढ़ोतरी अच्छी दिशा में नहीं जा रही है कि हमारे देश में भी किस तरह से देशों, इस प्रांतों की, अलग अलग प्रदेशों की क्या हालत है। आइए एक नज़र लगाते हैं महाराष्ट्र पे, तो सबसे ज़्यादा संख्या में है, 1,40,000 लगभग पहुंच चुके हैं। और इसके बाद देखेंगे दिल्ली की रफ्तार काफ़ी तेज़ है, पिछले कुछ चंद दिनों में वो तमिलनाडु से आगे पहुंच रहा है। 66,000, 66,000 लोग Covid-19 की टोटल बीमारी इनमें। प्रदेशों का अगर आप निगाह देखेंगे तो देखेंगे तेलंगाना का एक शार्प राइज दिखाई पड़ रहा है। इसीलिए तेलंगाना पे टेस्टिंग बहुत कम हो रही थी, इसकी जिक्र हम पहले भी कर चुके हैं कि टेस्टिंग बहुत कम हो रही थी। अब टेस्टिंग बढ़ी है और तुरंत बड़े तेज़ी से वहाँ की संख्या भी बढ़ने लगी है और थोड़े ही दिन में लगता है तेलंगाना भी ऐसे प्रदेश है, मध्य प्रदेश वगैरह प्रदेशों के आगे बढ़ जाएगा जिस रफ्तार से तेलंगाना की बढ़ोतरी दिखाई पड़ रही है। और मूलतः इसीलिए ये है कि तेलंगाना में टेस्ट की संख्या बहुत कम हो रही थी, टेस्ट की संख्या बढ़ी है और उसके साथ साथ आंकड़े भी सामने आ रहे हैं। तो इस पे हम चलिए देखते हैं जो Mumbai और दिल्ली की आज हम एक तुलनात्मक दृष्टि से देखना चाहते हैं तो उस पर एक नज़र डालते हैं Mumbai और दिल्ली की केसेस के ऊपर। तो 4000 से लगभग हम शुरू करें और 3 मई के डेट से शुरू करें। अब देखेंगे कि 3 मई में Mumbai करीब 8000 के पास था और दिल्ली उस वक्त 4000 के पास था। अब देख ही सकते हैं ये 8000, ये 4000 था। और पिछले 7 हफ्तों में तो आप देखेंगे दोनों में व्यवधान खास नहीं है और आज की तारीख पे Mumbai और दिल्ली करीब करीब एक ही जगह पे पहुंच चुकी है। ये टोटल केसेस की है और हमारे दिल्ली में टेस्ट संख्या करीब 1 लाख के पास पहुंचने के बावजूद 20% से ज़्यादा लोग इस वक्त टेस्ट में पॉजिटिव आ रहे हैं। हमने पहले भी जिक्र किया था 5% से कम टारगेट होनी चाहिए, 10% तक चल सकता है, पर इससे अगर ज़्यादा संख्या होता है इसका मतलब जितना आप टेस्ट कर रहे हैं उतना उससे ज़्यादा आपको टेस्ट करनी चाहिए, नहीं तो बहुत सारे ऐसे लोग निकलेंगे जो जिनमें Covid-19 की सिम्टम्स होगा फिर भी आप उनको टेस्ट नहीं कर पाएंगे, तो वो आपको दूसरे दूसरे लोगों को और इन्फेक्ट करेंगे, महामारी बढ़ती जाएगी। तो ये जो राइज है दिल्ली की लगातार जो बढ़ोतरी है वो हमने दोनों जगह पे देखा, टेस्ट्स के पॉजिटिव राइज हो रहा है और पूरे आंकड़े भी दिल्ली के जो हमने पहले देखा तो उस पर हमने देखे हैं कि किस तरह से दिल्ली की संख्या बढ़ रही है और Mumbai के पास पहुंच चुकी है। और चंद ही दिनों में जिस रफ्तार से दिल्ली बढ़ रही है और Mumbai की कर्व थोड़ी सी फ्लैट होने की दिशा में जा रही है, इसका मतलब दिल्ली आगे पहुंच जाएगी। तो अब सवाल ये है कि क्यों हो रहा है, क्योंकि हम तो ये कह सकते हैं कि भाई ठीक है, हम दोनों शहरों में कोशिश कर रहे थे तो पर वहाँ पर काबू में ले आए कुछ हद तक, बहुत हद तक नहीं, कुछ हद तक, पर दिल्ली में इस हालात इतना बुरा क्यों है? तो इस पे अगर नज़र डालेंगे तो पहली बात तो ये है कि जिस तरह से हमारी फ्रंट लाइन होनी चाहिए कि किसी भी वक्त पे जब बीमारी महामारी आती है तो पब्लिक हेल्थ सिस्टम को उसको मुकाबला करना चाहिए। पर यहाँ पर हमने ऐप तो बना दिए, हम तो पुलिस को लगा दिए, एक लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम की तरह इसको डील किए, और उसके साथ साथ जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम की जो पहला सारी है, the first cadre जो इसको हेल्थ को देखता है, वो हमारे पास था नहीं। दिल्ली शहर में आप सरकार ने ये मोहल्ला क्लिनिक्स बनाए थे पहला लाइन ऑफ डिफेंस के तौर पे, पर मोहल्ला क्लिनिक्स आपकी Covid-19 की बीमारी में एकदम कुछ रोल प्ले नहीं किया, बल्कि Covid-19 की इस पूरे दौर पे मोहल्ला क्लिनिक्स बंद रहे। इसका मतलब फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है कौन थे तब? ये सरकारी कर्मचारी, पुलिस प्रशासन के लोग, ये था। पर अस्पताल के अलावा और कोई dispensary first line of defence के तौर पे रहा नहीं। ये एक चीज़ दर्शाता है कि पब्लिक हेल्थ को अगर आपको मजबूत करना है तो आपको सरकारी ऐसे डिस्पेंसरीज चाहिए जहां लोग जा सकते हैं, वहां सलाह ले सकते हैं उनको क्या करना चाहिए, और वहाँ पर अगर टेस्टिंग कहाँ होनी है, कैसे होनी है, उसकी खबर वहाँ मिलनी चाहिए। ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के तौर पर अगर आज मुझे बीमारी होती है दिल्ली शहर में तो मुझे कहाँ जाना चाहिए, अस्पताल के अलावा हमें मालूम नहीं है। और अस्पताल में अगर हम जाएंगे तो कौन से अस्पताल में जाना है, टेस्ट कहाँ से आसानी से हो सकती है, टेस्ट कैसे बुक कर सकते हैं, वो वहाँ जाके ही पता चल रहा है। तो अस्पताल से अस्पताल रोगी जो है कभी कभी ऑक्सीजन सिलेंडर लेके भी घूम रहा है, नहीं तो उसको अस्पताल में दाखिला होना मुश्किल है और टेस्ट पहले कराना पड़ता है, इसके बाद दाखिला होता है। पूरे 4 से 6 घंटा जो अगर काफ़ी नाजुक स्थिति में रोगी पहुंचता है तो ये अच्छी हालात दर्शाता नहीं है। और यही दिल्ली शहर में हमारी जो बुनियादी प्रॉब्लम रही है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस यहाँ रहा नहीं। दूसरी बात है कि प्रशासन की तरफ से यही कहा गया है कि कंटेनमेंट जोन है, उस पर कैसे क्या करेंगे, उसको कैसे देखभाल करेंगे, पर कंटेनमेंट जोन में कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कैसे करेंगे, किस तरह से होगी, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के साथ साथ कैसे हमारी टेस्टिंग बढ़ानी चाहिए, कौन टेस्ट करेगा, जो टेस्ट कर रहे हैं वो कैसे बीमार ना पड़े, उनकी प्रोटेक्शन क्या होनी चाहिए, इन सब चीज़ें नहीं रहने के वजह से कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जिस तरह से Mumbai शहर में धरावी में इसके काफ़ी स्टोरीज आ रहे हैं अखबार में, जहाँ पर front line of defence local doctors को लेके किया गया था, वो यहाँ पर लग नहीं रहा है कि उस तरह से कंटेनमेंट जोन्स में उस तरह के कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और टेस्टिंग हो रही है। बल्कि दिल्ली सरकार ने तो एक वक्त टेस्टिंग कम करने की सोची थी, जो बाद में नहीं हुआ। पर ये जो चीज़ है दर्शाता है कि हमारी सेकंड टियर जो होनी चाहिए, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, क्वारंटाइन करना, ये चीज़ें दूसरी ये टियर जो है कामयाब नहीं रहा। इसीलिए कंटेनमेंट जोन के अंदर और उसके बाहर भी ये बीमारी फैल रही है। तीसरी बात जो आती है, जो अब साफ है कि अस्पतालों की स्थिति, कुछ अस्पतालों में भीड़ है। लोग कहना चाहेंगे कि सरकारी अस्पतालों में भीड़ नहीं है, यह हकीकत नहीं है। जहाँ पर अच्छे सरकारी अस्पताल चल रहे हैं वहाँ पर उतना ही भीड़ है जितना प्राइवेट हॉस्पिटल में भी चल रहे हैं। चाहे RML देखें, चाहे आप सफदरजंग देखें, वहाँ पर बेड्स करीब करीब भरा रहता है पूरी तरह से।
पर कुछ अस्पतालों में, जैसे गुरु तेग बहादुर है, लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल की खबर आई थी अखबारों में और टेलीविज़न चैनल्स पे, हमने भी इसके काफ़ी कवर किया है। वहाँ पर हालत अच्छा ना होने की वजह से एक गलतफहमी भी लोगों में है कि इस यहाँ अस्पताल में ट्रीटमेंट नहीं मिलेगी और लोग जाना भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि जो तस्वीर उनको मिली है उससे वहाँ पर बहुत कॉन्फिडेंस नहीं होता वहाँ जाके कैसे ट्रीटमेंट होगी। ये भी एक दिल्ली सरकार के फेलियर रहे हैं। MCD की एक बहुत बड़ी फेलियर रही है। MCD के बाद कोई जिक्र नहीं कर रहा है। यहाँ पर MCD BJP के हाथ में है, जितने 4 MCDs है वो जो मूल शहर को चलाते हैं और भी है, तो ये जो MCDs है ये आपके BJP के अंडर में है, केंद्रीय सरकार BJP के अंडर में, बीच में स्टेट गवर्नमेंट है। तो यहाँ पर जो कोऑर्डिनेशन MCD और दिल्ली सरकार की होनी चाहिए ये हुआ नहीं, और इस वजह से जो MCD अस्पतालें हैं वो भी Covid-19 में शामिल पहले नहीं थे। अभी उन्होंने बड़ा हिंदूराव को शामिल किया। बड़ा हिंदूराव को रेपुटेशन भी अच्छा नहीं है MCD hospital होने के, जो जहाँ जैसे सुचारू रूप में चलना चाहिए वो नहीं चल रहे हैं। तो इन अस्पताल सिस्टम को पिछले 4-5 महीने में स्ट्रेंथन करने की, उसकी पूरी स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत थी। कैसे वो Covid-19 का मुकाबला करेंगे। यहाँ पर हम लग रहा है बीमारी आगे चल रही है, महामारी आगे चल रही है, उसके पीछे हम भूत की लंगोटी को पकड़ने के लिए भाग रहे हैं। ये हालात हमने पैदा किया है दिल्ली शहर के अंदर, और ये अच्छा नहीं दर्शाता है केंद्र शासन, दिल्ली सरकार और MCDs के बीच में समन्वय जो होनी चाहिए थी वो दिख नहीं रहा इस वक्त। और पहले तो परस्पर विरोधी काफ़ी चीज़ें थी, अब कैसे मिल के काम कर रहे हैं वो हमें देखना पड़ेगा। और इस बीच में जो दिल्ली सरकार की एक पब्लिक हेल्थ की समझना और उसके हिसाब से चलना, ये हमारे यहाँ पर दिखा नहीं। इसके साथ साथ ये भी कहना है कि माइक जो यहाँ पर जो मेहनत कश जनता है, जो काम करते हैं, चाहे वो अस्पताल में हो चाहे बाहर हो, तो उनका देखभाल कैसे होना चाहिए ये भी हमको सोचना पड़ेगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा हिस्सा जो दिल्ली में काम करते थे वो घर चले गए, इसीलिए कि उनके यहाँ सामान पहुँचना, रसद पहुँचना, उनकी देखभाल करने के लिए उस तरह से जो व्यवस्था है, चाहे दिल्ली सरकार की तरफ से हो, MCD की तरफ से हो, केंद्र सरकार की तरफ से थी नहीं। तो ये तो एक बहुत बड़ा हो चुका है, हादसा हो चुका है एक बहुत बड़ा हिस्सा दिल्ली के साथ। पर जो अभी भी जो दिल्ली शहर में है, जो बस्तियों में है, जहाँ पर काम नहीं है, वहाँ पर कैसे उन उन लोगों को सस्टेन करे, ये भी एक चैलेंज है और देखना पड़ेगा दिल्ली सरकार उसमें क्या कर सकती है। आखिरी बात पे मैं आना चाहूँगा कि दिल्ली, हिंदुस्तान की, भारतवर्ष की क्या हालत होने वाला है। ये साफ है कि इस वक्त शहरों में, ये कुछ चंद शहरों में संख्या तेज़ी से बढ़ रहा है। ये पूरा भारतवर्ष में अभी भी संख्या इतने तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है जो कुछ अर्बन सेंटर जो है जिस तरह से वहाँ बढ़ रहा है। और इसको हमें इस पे बहुत संतुष्टि नहीं करनी चाहिए कि कुछ शहरों में हो रहा है, एक शहर पहले एक शहर बाद में इस तरह से बीमारी फैल सकती है और फैल रही है। तो अभी इस वक्त अगर देखें तो पहले अहमदाबाद, Mumbai, इसके बाद दिल्ली का नंबर आया और चेन्नई, ये चार शहर। इस बीच में आपका याद होगा आपका ये मध्य प्रदेश में भी उज्जैन ऐसे और कुछ शहर इस तरह से थे, वो भी इस बीमारी में शामिल हुए थे। पर ये बात छोड़ दें कि जो बड़े शहर हैं इनमें बीमारी फैलना ये ज़्यादा आसान है और इसीलिए इन पर ख़ास निगाह रखनी पड़ेगी कैसे इसको कंट्रोल कर पाए। अभी तक उस तरह से क्या हो रहा है, क्या कोई कोऑर्डिनेटेड प्लान्स है, शहर के आंकड़े कैसे मिलेंगे ताकि हम जान पाए कि किस वार्ड में कितने लोग बीमार हैं। ये इस वक्त Mumbai म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कर रही है, वार्ड वाइज उनके फिगर्स हैं। देश में भी डिस्ट्रिक्ट वाइज फिगर्स हमें साफ करके देना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं सरकार के पास ये फिगर्स आ रहे हैं, ये पब्लिक को नहीं दिया जा रहा है। दिल्ली शहर हो, किसी भी शहर हो, वार्ड वाइज फिगर इसीलिए होना चाहिए। जब तक जनता इस संघर्ष में, इस बीमारी के खिलाफ संघर्ष में शामिल नहीं होंगे, तब तक इस बीमारी पे काबू होना संभव नहीं है, काबू पाना संभव नहीं है। हम अभी भी इसको एक प्रशासनिक मामला समझ के जो काम कर रहे हैं, इससे हमारा गाड़ी आगे बहुत चलने वाला नहीं है। हमें चाहिए, जो बार बार हमने इसका जिक्र किया है, कि जनता और प्रशासन दोनों मिलके इस पब्लिक हेल्थ डिजास्टर का सामना करें। जब तक वो नहीं करेंगे, हमारी ग्राफ जो आपको दिखाया हमने वो बढ़ता ही रहेगा। और इस चीज़ पे अभी कोई साफ नज़र हमको दिख नहीं रहा है सरकार की तरफ से है। अभी भी प्रशासनिक रूप से इसका मुकाबला कर रहे हैं और इकोनॉमी को खोलने की बात कर रहे हैं। इकोनॉमी के खोलने के साथ साथ साफ है कि आंकड़े बढ़ेगी। हमारे यहाँ ऐसा नहीं लॉकडाउन में आंकड़े कम हुए थे, तो इसीलिए हम सर्ज नहीं कह सकते, क्योंकि बराबरी हमने अगर देखें तो हमारा ग्राफ लगातार एक ही रफ्तार से बढ़ा है, अभी भी उसी रफ्तार से बढ़ रहा है। इसीलिए हमारी सर्च की बात नहीं है, इसको कैसे कंटेन करेंगे, कैसे इसको कंट्रोल करेंगे, ये हमारा मुख्य सवाल है। वो सवाल लॉकडाउन हो ना हो वो ज्यों की त्यों रह गया, बल्कि लॉकडाउन से जो सफलता दूसरे मुल्कों में मिला है हमारे यहाँ नहीं मिला। विश्लेषण की ज़रूरत है, पर ये बात की बात है। आज की तारीख में मुकाबला कैसे करना है, यही मुख्य बात है। इसी बात से हम आज ख़त्म करना चाहेंगे। न्यूज़क्लिक में आज इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़क्लिक।